हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत PKT educational update channel में। और जो चैनल पर पहली बार आए हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि वे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि college से रिलेटेड सभी न्यूज़ आपको टाइम पर मिल सके।
तो स्टूडेंट्स, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में नए युग की शुरुआत हो चुकी है। पूरे देश में एमपी ने ही college me new shiksha neeti को लागू कर दिया है। तो nayi shiksha neeti जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है उसको लागू करने वाला मध्य प्रदेश पहला राज्य बन गया 2021-22 से। अब college में आप new education policy के तहत शिक्षा ग्रहण करेंगे। तो मध्य प्रदेश देश का सबसे अग्रणी राज्य हो गया है। लेकिन स्टूडेंट्स, इस nayi shiksha neeti में नए नए अपडेट अभी आपको जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत कुछ नया है और नई नई चीज़ें आ रही हैं, तो उसको समझने में भी अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा। आप सभी ने college में एडमिशन ले लिए होंगे। तो जो फर्स्ट ईयर में स्टूडेंट्स हैं, जो 12th पास करके अभी फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले रहे हैं, उन्हीं के साथ ये nayi shiksha neeti आगे बढ़ेगी। अभी बाकी जो आगे सेकेंड ईयर या फाइनल के स्टूडेंट्स हैं उन पर अभी लागू नहीं होगी। तो इस nayi shiksha neeti के तहत अब आपको किस तरह पास होना है, किस तरह आपको स्कोर करना है, अपनी मार्कशीट में किस तरह परसेंटेज आएंगे, उस सब की जानकारी मैं यहाँ पर दे रहा हूँ। तो पूरे वीडियो को आप लोग ध्यान से देखना। और स्टूडेंट्स, बहुत सारी न्यू अपडेट हैं तो मैं एक वीडियो में बता पाना संभव नहीं है, तो मैंने ऑलरेडी 3-4 वीडियो इस nayi shiksha neeti के ऊपर बनाए हैं। आपकी जो भी doubts हैं उन सभी को क्लियर किया है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी वीडियो की लिंक दी है, आप बारी-बारी से उन सभी वीडियो को देख लें। यहाँ हम बात करेंगे आज कि किस तरह आप लोगों को रिजल्ट मिलेगा, किस तरह आपकी जो कॉपीज़ हैं वो चेक होगी। तो क्रेडिट, अ, सिस्टम यहाँ पर है स्कोर का, तो वो मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ। तो स्टूडेंट, सबसे पहले हम देखें कि जो आपका मेजर सब्जेक्ट है उस पर 54 क्रेडिट नंबर रहेंगे, 54 क्रेडिट। उसके बाद जो माइनर विषय है उस पर 28 क्रेडिट, वैकल्पिक विषय जो आप चयन करेंगे उस पर 18 क्रेडिट है। इसके बाद जो कौशल संवर्धन पाठ्यक्रम है, जो व्यावसायिक पाठ्यक्रम के अंतर्गत आप सब्जेक्ट लेंगे उस पर 12 क्रेडिट रहेंगे। आधार पाठ्यक्रम जिसमें हिंदी, इंग्लिश और इंटर्नशिप से रिलेटेड सब्जेक्ट रहेंगे वहाँ पर आपको 24 क्रेडिट रहेंगे। और फील्ड प्रोजेक्ट, इंटर्नशिप आदि जो रहेगा वो 24 क्रेडिट का रहेगा। इस तरह कुल क्रेडिट जो है वो 160 रहेंगे। अब स्टूडेंट्स, इस, अ, क्रेडिट को आपको किस तरह लेना है, कोई भी स्टूडेंट्स अब college में फेल नहीं होगा, आपकी ओवरऑल परफॉर्मेंस देखकर ही और सब्जेक्ट के अनुसार आपको क्रेडिट दिए जाएंगे। तो हर साल आपको 40 क्रेडिट लाना जरूरी है। इसके बाद आप, अ, 40 क्रेडिट यदि पहले साल लाते हैं, हर साल ही लाना है और उनको जोड़ के फिर आपको लास्ट में डिग्री दी जाएगी और रिसर्च के लिए भी आपको आगे बढ़ाया जाएगा। तो पहले साल यदि आप 40 क्रेडिट लाते हैं और पढ़ाई छोड़ते हैं तो आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। सेकेंड साल में जब आप 80 क्रेडिट लेंगे तो आपको डिप्लोमा मिल सकता है और तीसरे साल में आपको 120 क्रेडिट इकट्ठे करना है तो आपको डिग्री दे दी जाएगी। इसके बाद यदि आप चौथे साल भी पढ़ रहे हैं और 160 क्रेडिट यदि आपका होता है टोटल ओवरऑल चारों साल का मिला के, तो आपको बैचलर डिग्री विथ रिसर्च दी जाएगी।
तो अब आपको हर साल जो है वो पास करने के लिए केवल 40 क्रेडिट अर्जित करना होगा और आप जो क्रेडिट है वो किसी भी साल बढ़ा भी सकते हैं। यदि किसी साल आपके कम है तो दूसरे साल में आप उसको बढ़ा लीजिए। तो टोटल डिग्री के लिए आपको 120 क्रेडिट ही इकट्ठे करना, परसेंटेज और अंक वाली प्रक्रिया जो है वो मार्कशीट में नहीं रहेगी, क्रेडिट के अनुसार रहेगी। जितने ज़्यादा क्रेडिट आप कलेक्ट करेंगे उतना अच्छा है, पर 120 क्रेडिट लेने पर आपको डिग्री दे दी जाएगी और 160 क्रेडिट से फिर आगे आपको रिसर्च के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा, वो आप आगे रिसर्च कर सकते हैं। तो अंक प्रणाली के स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप अब क्रेडिट प्रणाली सिस्टम जो है वो लागू हो गई है। तो जो nayi shiksha neeti है उसमें ये बहुत अच्छा सिस्टम आ गया। अब आप लोगों को जो है वो जो पाठ्यक्रम रहेगा
फीलो भारत का सबसे उभरता हुआ ऐप जिसे काफ़ी स्टूडेंट पसंद कर रहे हैं। आपके कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो, कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो रहा हो जे डबल ई या आई I T level का या नीट लेवल का, तो आप 24/7 आवर्स में कभी भी आप पूछ सकते हैं हमारे एक्सपर्ट से। आप जो भी सवाल पूछना चाहें उसकी फ़ोटो खींचकर आप सीधे भेज सकते हो। लाइव वीडियो के माध्यम से भी सवाल को पूछ सकते हैं। बहुत इजी स्टेप में आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी, आप वहां से डाउनलोड करें या गूगल पे प्ले स्टोर से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान है यहाँ पर किसी भी सवाल को पूछना। कक्षा छठवीं से लेके बारहवीं तक हमारे काफ़ी अच्छे एक्सपर्ट हैं और जो लाइव आपके आंसर देंगे।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर।
उसमें भारतीय ज्ञान परंपरा का समावेश भी किया जाएगा, आप ये भी सीखेंगे। स्नातक स्तर पर जो रिसर्च है उसको प्रोत्साहित किया जाएगा। चॉइस बेस्ड, बेस्ड जो क्रेडिट सिस्टम है वो रहेगा। कला, वाणिज्य, विज्ञान के विषयों में मिश्रित चयन की स्वतंत्रता अब आपको दे दी गई है। व्यावसायिक एवं योग्यता पाठ्यक्रम का अध्ययन भी आप कर सकते हैं। इंटर्नशिप और जो फील्ड प्रोजेक्ट, कम्युनिटी, इन टाइप के कोर्स भी समावेश रहेंगे। एनसीसी, एनएसएस ये भी अब सब्जेक्ट के तौर पर रहेगा। इसके बाद आपकी रुचि के अनुसार आपको डांस में, आर्ट एंड क्राफ्ट, सिंगिंग में, म्यूजिक में, जिसमें भी इंटरेस्ट है उसको भी अब एक सब्जेक्ट के रूप में उसका अध्ययन करेंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग एजुकेशन पॉलिसी हो गई है जो new education policy आई है। और इसमें काफ़ी कुछ आपको अब टेंशन जो है वो मार्कशीट को सुधारने में या पास करने पर ध्यान नहीं देना, बल्कि अब आपको एजुकेशन को एंजॉय करना है, सीखना है और नई नई चीज़ें आप सीखेंगे तो आगे आपके करियर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। तो नई जो शिक्षा नीति देश में पहली बार मध्य प्रदेश स्टार्ट कर रहा है, अगले साल तक पूरे देश में ये स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर जो है वो सकल नामांकन अनुपात जो जी आर में वृद्धि करने का लक्ष्य रखा गया है। शिक्षा की पहुँच, समानता और गुणवत्ता पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। रचनात्मक सोच, तार्किक निर्णय, नवाचार की भावना विद्यार्थियों में दी जाएगी इस new education policy के तहत। और सुगम शिक्षा के लिए डिजिटल शिक्षण को भी प्रोत्साहन दिया जाएगा, मतलब अब ऑनलाइन पढ़ाई भी आप लोग कर सकते हैं।
एक विश्वविद्यालय से दूसरे विश्वविद्यालय में और महाविद्यालय से भी दूसरे महाविद्यालय में आप ट्रांसफ़र करा सकते हैं यदि आप जाना चाहें तो। तो ये बहुत विषय के जो है अध्ययन की शुरुआत भी हो गई। कॉलेज में अब प्रोफेसर्स भी आपके अलग-अलग सब्जेक्ट के सभी अवेलेबल रहेंगे। तो एक प्रकार से देखा जाए तो nayi shiksha neeti नई सोच के साथ, नए विकास के साथ स्टूडेंट्स के लिए खुल गई है, जो काफ़ी अच्छी बात है। तो आप लोग इसको एंजॉय करिए, इसमें हिस्सा बनिए और ऑल द बेस्ट इस new education policy के लिए और सभी को बधाई भी। आगे जो भी अपडेट आती है स्टूडेंट्स में चैनल पर लेकर आता रहता हूँ, तो चैनल से जुड़े रहिए। Thank you, thank you so much.